हाँ तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को फिर से एक बार स्वागत है meera Academy Online Platform के साथ साथ A_Kumar_Online_Platform पर। मेरा नाम इंजीनियर ए कुमार, जो कि क्लास 11th और 12th का मैं फिजिक्स पढ़ाता हूँ। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, और इस meera Academy Online Platform के साथ साथ A_Kumar_Online_Platform को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इसके साथ साथ सब्सक्राइब भी करने का प्रयास कीजिए। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। अगले क्लासेस में बाबू हम लोग पढ़े थे, यानी क्लास ट्वेल्थ में आ गए हैं तो क्लास ट्वेल्थ में किस चैप्टर से कितने नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और क्लास ट्वेल्थ में कितने चैप्टर्स होते हैं भौतिकी विज्ञान का यानी फिजिक्स का, यह अगले लेक्चर्स में देख चुके थे। यानी इंट्रोडक्शंस क्लासेस में हम यह बात आप लोग को बता बता चुके थे। लेकिन आज बाबू एक बहुत इंपॉर्टेंस टॉपिक्स को स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि अगर फिजिक्स की बात करते हैं तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंस होता है और इसके बिना फिजिक्स को समझना बाकी बहुत कठिन होता है, यानी नौ के बराबर होता है। यानी इसके बिना आप फिजिक्स को सीख और समझ नहीं सकते हो, यह 100% परफेक्ट गारंटी है बाबू। तो देखिए बाबू, यहाँ पर फिजिक्स को अगर अच्छे पूर्वक से समझना और सीखना है तो आपको Mathematical Tools के जानकारी होना बहुत आवश्यक होता है, क्योंकि बिना Mathematical Tools के फिजिक्स सीखना बहुत कठिन होगा, यानी फिजिक्स को नहीं सीख सकते हैं बिना Mathematical Tools के बिना। तो बाबू यहाँ पर Mathematical Tools यहाँ पर दो स्टेप में बताएँगे बाबू, पार्ट वन और पार्ट टू करके, जिसमें पहला बाबू इंटीग्रेशंस और डिफरेंशिएशन बताएँगे, क्योंकि फिजिक्स में कोई भी हम डेरिवेशंस करते हैं तो उसमें इंटीग्रेशंस भी आता है और डिफरेंशिएशंस भी आता है, लेकिन यहाँ पर ट्रिगो भी आता है कुछ कुछ, यानी थोड़ा बहुत ट्रिगो भी आता है, लेकिन ट्रिगो आप लोग टेंथ में भी पढ़े होंगे। लेकिन यहाँ पर जो इंटीग्रेशंस और डिफरेंशिएशंस होता है यह टेंथ में आप लोग को नहीं मिलता है, इसलिए मैंने सोचा कि कुछ Mathematical Tools आप लोग को बता दें, उसके बाद यहाँ पे हम चैप्टर्स को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम Mathematical Tools हम पढ़ेंगे। जिस तरह यहाँ पर, जिस तरह मान लेते हैं यहाँ पर राजा और रानी की कहानी आप लोग सुने होंगे, यानी राजा के रानी से प्यार हो गया है, ये गाना आप लोग सुने होंगे, नहीं तो लास्ट में हम गाना भी सुना देंगे, आप लोग का परमिशन होगा तो। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, पहले यहाँ पर हम आप लोग को पढ़ा दें, उसके बाद यहाँ पर हँसी मजाक तो होवे करता है। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं बाबू। अब स्टार्ट करेंगे अवकलन। क्या स्टार्ट करेंगे बाबू? अवकलन। जिस तरह अवकलन, क्या स्टार्ट करने वाले हैं बाबू? अवकलन। अवकलन को अंग्रेजी में बोला जाता है डिफरेंशिएशन।
Differentiation, Differentiation. अब बाबू यहाँ पर डिफरेंशिएशन को स्टार्ट करेंगे, क्योंकि डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन से बहुत इंपॉर्टेंस है और कोई भी डेरिवेशन में इसका बार बार रिपीटेशन किया जाता है। और यह आपको मेरा वीडियो को लास्ट तक बने रहिए, लेकिन डिफरेंशिएशन ऐसे तरीके से समझा देंगे कि वो जाएगा कोई मैथ भी पढ़ाता होगा तो इस तरीके से नहीं समझाया होगा, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है बाबू। तो मेरे वीडियो को लास्ट तक बने रहिए, इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन के सवाल को आप चुटकियों में बनाइएगा बाबू। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर क्या पढ़ने वाले हैं, अवकलन। अब पहले समझेंगे कि अवकलन एक्चुअली में किसको कहते हैं, होता क्या है। तो देखिए बाबू, अवकलन होता क्या है, दो राशियों के सापेक्षित परिवर्तन निकालने के लिए अवकलन का उपयोग किया जाता है। यानी दो राशियों के सापेक्षित परिवर्तन निकालने के लिए अवकलन का उपयोग किया जाता है। तो वह दो राशि कौन-कौन होते हैं? तो देखिए बाबू, यहाँ पर अगर आप लोग एक फार्मूला जानते होंगे बाबू, आप लोग टेंथ में भी पढ़े होंगे, नाइन्थ में भी पढ़े होंगे और इलेवेंथ में भी पढ़े होंगे। यानी त्वरण बराबर क्या होता है बाबू, वेग परिवर्तन। क्या होता है बाबू, वेग परिवर्तन, वेग परिवर्तन। आप बाटा क्या होता है बाबू, समय होता है, समय। वेग परिवर्तन आप बाटा क्या होता है बाबू, समय। और त्वरण को बताइए किससे डिनोट किया जाता है बाबू, ए से। और वेग परिवर्तन को किससे, डेल्टा we से। और समय को किससे बाबू, डेल्टा टी से। बताइए यहां तक कोई डाउट? लेकिन हम बताए हैं बाबू, दो राशियों के सापेक्षित परिवर्तन निकालने के लिए अवकलन का उपयोग किया जाता है। तो परिवर्तन कैसे निकलता है, देखिए बाबू, यहाँ पर जो वेलोसिटी डिपेंड है किस पर बाबू, टाइम पर। और यही परिवर्तन, यानी यहाँ पर दो राशि है, पहला वेलोसिटी और दूसरा क्या है बाबू, टाइम है। लेकिन वेलोसिटी डिपेंड है किस पर, टाइम पर। और इसी परिवर्तन को निकालने के लिए हम लोग अवकलन का उपयोग करते हैं। यानी इसी परिवर्तन को निकालने के लिए हम लोग अवकलन का उपयोग करते हैं। यानी टाइम मतलब कितना समय में कितना वेलोसिटी हुआ, कोई भी पार्टिकल का कितना समय में कितना वेलोसिटी के वेग से वह डिस्टेंस कवर करेगा, और इसी परिवर्तन को निकालने के लिए हम लोग अवकलन का उपयोग करते हैं। अब मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ तक समझ में आ गया। अगर यहाँ पर चाल की अगर एक्चुअली में बात करते हैं, चाल बराबर क्या होता है बाबू, यहाँ पर दूरी बाटा क्या होता है बाबू, समय। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। अब बताइए यहाँ पर दूरी को किससे डिनोट करते हैं बाबू, एस से। और दूरी के यहाँ पर चाल को किससे डिनोट किया जाता है बाबू, एस से। और डिस्टेंस को किससे डिनोट करते हैं बाबू, डी से। और समय को किससे बाबू, टी से। अब यहाँ पर देखेंगे जो डिस्टेंस है वह किस पर डिपेंड है बाबू? यहाँ पर डिस्टेंस है जो वहाँ पर टाइम पर डिपेंड है। किस पर? टाइम पर। यानी कितने समय में कितना डिस्टेंस कवर किया कोई भी पार्टिकल्स, और यही परिवर्तन एक्चुअली में आपका अवकलन कहलाता है। अब बताइए तो समझ में आया कि नहीं? आप समझ गए होंगे कि दो राशियों के सापेक्षित परिवर्तन ही अवकलन कहलाता है, या दो राशियों को सापेक्षित परिवर्तन निकालने के लिए अवकलन का उपयोग करते हैं। तो बाबू यहाँ पर लिख लेंगे, <coughs> यहाँ पर लिख लेंगे दो राशियों के सापेक्षित, यहाँ पर लिखेंगे दो राशियों राशियों के सापेक्षिक सापेक्षित परिवर्तन परिवर्तन निकालने के लिए, निकालने के लिए अवकलन का उपयोग किया जाता है। अवकलन का प्रयोग किया जाता है, अवकलन का प्रयोग किया जाता है, अवकलन का प्रयोग किया जाता है। आप तो यहाँ पर समझ गए होंगे बाबू, दो राशियों को सापेक्षित निकालने के, सापेक्षित परिवर्तन निकालने के लिए अवकलन का प्रयोग किया जाता है। अवकलन क्या होता है समझ गए, वही दो राशि है। जैसे यहाँ पर लिखवाए हैं बाबू, change in velocity with respect to time taken, यानी change in velocity with respect to time taken, then this is called acceleration. और इसी वेलोसिटी को चेंजिंग यानी परिवर्तन निकालने के लिए हम लोग अवकलन का उपयोग करते हैं। बताइए बाबू यहाँ तक कोई डाउट? यहाँ तक तो समझ गए होंगे बाबू। अब देखिए यहाँ पर अवकलन के संकेत, अब जरा यहाँ पर ध्यान देंगे, अवकलन के संकेत, अवकलन, अवकलन के संकेत। अब बाबू यहाँ पर ध्यान देंगे अवकलन के संकेत क्या होता है, यानी सिंबल ऑफ डिफरेंशिएशन होता क्या है। जैसे यहाँ पर मान लेते हैं संकेत क्या होता है, यहाँ पर लिखते हैं बाबू डी वाई बटा डी एक्स, या लिखते हैं कि नहीं बाबू, यानी y के सापेक्ष यहाँ पर x के सापेक्ष y के डिफरेंशिएशन। यहाँ पर भी दो राशि है बाबू, y है और यहाँ पर क्या है, x है, यानी y यानी x के सापेक्ष y के हम लोग क्या कर रहे हैं बाबू, डिफरेंशिएट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं बाबू, डिफरेंशिएट कर रहे हैं। तो देखिए बाबू यहाँ पर d यानी d जिसका यहाँ पर डिफरेंशिएशन करना हो रहता है वहां पर y के जगह पर लिखते हैं, तो यानी जिसका, और यहाँ पर जिसके सापेक्ष लिखना रह, करना रहता है डिफ्रेंशिएशन तो यहाँ पर x लिखते हैं। तो जिसके सापेक्ष जिसके सापेक्ष सापेक्ष, जिसके सापेक्ष, बताइए यहाँ तक कोई डाउट? यानी जिसका अवकलन करना रहता है उसको ऊपर लिखते हैं बाबू y के रिस्पेक्ट में, और जिसके सापेक्ष करना है उसको नीचे लिखते हैं बाबू x के सापेक्ष, यानी x के रिप्रेजेंट में। बताइए यहाँ तक तो कोई डाउट? यहाँ तक तो आप लोग को समझ में आ गया y के अवकलन x के सापेक्ष। अगर मान लेते हैं ऐसे कोई y के अवकलन, y के अवकलन, y के अवकलन x के सापेक्ष, अगर मान लेते हैं यहाँ पर y के अवकलन x के सापेक्ष निकालेंगे तो यहाँ पर क्या है बाबू, y के अवकलन, y जिसका अवकलन, यहाँ पर अवकलन भी लिख सकते हैं, जिसका अवकलन यहाँ पर y का अवकलन कर रहे थे यहाँ पर dy, और किसके सापेक्ष बाबू, x के सापेक्ष, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा dx। बताइए तो यहाँ तक कोई डाउट, सिंबल लिखने में कोई परेशानी? अगर मान लेते हैं यहाँ पर ऐसे सवाल लिखेगा z के अवकलन, z के अवकलन x के सापेक्ष, x के सापेक्ष, तो क्या लिख सकते हैं बाबू, यहाँ पर लिखा हुआ है z के अवकलन x के सापेक्ष, तो यहाँ पर z है, किसका अवकलन, z का, तो हम लोग z लिखेंगे dz, अब बाटा यहाँ पर किसके सापेक्ष बाबू, x का, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा dx। बताइए यहाँ तक कोई डाउट? अगर मान लेते हैं यहाँ पर कहेगा कि यहाँ पे a के अवकलन, a के अवकलन, अवकलन, a के अवकलन यहाँ पर b के सापेक्ष, b के सापेक्ष, अगर ऐसे बोल देगा तो यहाँ पर क्या होगा बाबू, a के अवकलन b के सापेक्ष, तो a के अवकलन b के सापेक्ष कैसे निकालेंगे, यहाँ पर a के अवकलन कह रहा है तो यहाँ पर डी ए हो जाएगा, और किसके सापेक्ष कह रहा है बाबू, b के सापेक्ष, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बाबू, डी बी। अब बताइए तो बाबू यहाँ तक कोई डाउट, यहाँ तक कोई डाउट आप लोगों को, सभी लोगों को समझ में आया कि नहीं? यह हमको जहाँ तक अनुमान होगा कि आप लोग सभी लोग सीख गए होंगे यह जितना भी बात अभी हम बताए हैं, लेकिन यह अभी टेलर है, अभी पिक्चर तो बाकी है। अब मेरे प्यारे दोस्तों इसको हटा देते हैं, ये तो समझ गए होंगे, इसको कैंसिल कर देते हैं। चाहे रुक जाइए बाबू, स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, उसके बाद आगे की तरफ बढ़ेंगे।
अब रुक जाइए बाबू, यहाँ पे इसको स्क्रीनशॉट कर देते हैं, इसको हटा देते हैं। आप देखिए बाबू, यहाँ पर तो आप लोग समझ गए यहाँ पे अवकलन क्या होता है, अवकलन भी आप लोग सीख गए। लेकिन अवकलन के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट होता है, यानी कुछ शर्त होता है, यानी किन किन पॉइंट के लिए अवकलन को लागू कर सकते हैं, यानी इंपॉर्टेंट फैक्ट ऑफ डिफरेंशिएशन, यानी अवकलन के कुछ महत्वपूर्ण बातें समझते हैं। यानी अवकलन करने के लिए सभी क्वांटिटी को हम अवकलन नहीं कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर क्वांटिटी जो दो तरीके को होती है बाबू, एक होते हैं बाबू पर चर होता है और दूसरा होता है अचर, यानी परिवर्तनशील और अपरिवर्तनशील। तो परिवर्तनशील जो राशि होती है यानी क्वांटिटी होती है उसको डिफरेंशिएशन कर सकते हैं बाबू, लेकिन अपरिवर्तनशील जो क्वांटिटी होती है यानी अचर क्वांटिटी होता है इसको कभी डिफरेंशिएशन नहीं किया जाता है और नहीं किया जाता है। अगर दे दिया है सपोज that तो उसको हम जीरो के बराबर मानते हैं। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं अवकलन के महत्वपूर्ण शर्त। यहाँ पर अगला हेडिंग बाबू अवकलन, अवकलन, अवकलन के कुछ महत्वपूर्ण शर्त, महत्वपूर्ण शर्त, महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण शर्त, अवकलन के कुछ महत्वपूर्ण शर्त, यानी कुछ महत्वपूर्ण शर्त क्या होता है। तो बाबू यहाँ पर अवकलन जो होते हैं दो तरीके के होते हैं, एक चर होते हैं, दूसरा क्या होता है बाबू अचर। तो यहाँ पर ध्यान देंगे बाबू, अवकलन जो होते हैं दो तरीके के होते हैं, एक होता है बाबू चर, क्या होता है बाबू चर, और दूसरा का होता है अचर, क्या होता है बाबू अचर। तो यहाँ पर चर के मतलब होता है परिवर्तनशील, क्या होता है बाबू परिवर्तनशील यानी वेरिएबल। तो यहाँ पर इसको लिखते हैं बाबू परिवर्तनशील, परिवर्तनशील। और दूसरा होता है बाबू यहाँ पर अचर के मतलब होता है अपरिवर्तनशील, अपरिवर्तन, अपरिवर्तनशील। यहाँ पर तो चर के मतलब क्या होता है बाबू परिवर्तनशील, यानी जिसमें बदलाव किया जा सके। जैसे यहाँ पर मान लेते हैं, यहाँ पर मान लेते हैं सपोज that यहाँ पर एक्स हो गया, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया और एक्स हो गया, वाई हो गया और जेड हो गया। यह जितना भी क्वांटिटी लिखे हैं बाबू चर क्वांटिटी है। क्या है बाबू चर।
जिसका हम लोग डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, यानी चर क्वांटिटी को यानी वेरिएबल क्वांटिटी को आप लोग डिफ्रेंशिएशन कर सकते हैं, लेकिन इनवेरिएबल यानी अपरिवर्तनशील क्वांटिटी को कभी भी डिफ्रेंशिएशन नहीं किया जाता है। अपरिवर्तनशील क्वांटिटी कौन होता है बाबू? जैसे यहाँ पर एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, छः हो गया और यहाँ पर आठ हो गया। ये सब क्वांटिटी क्या है बाबू? अपरिवर्तनशील है और अपरिवर्तनशील क्वांटिटी को कभी भी डिफ्रेंशिएट नहीं किया जाता है। अब बताइए बाबू, यहाँ तक कोई डाउट? यहाँ तक तो सभी लोग समझ गए होंगे। अब बाबू यहाँ पर थोड़ा बहुत गौर कर लेते हैं। <coughs> अब यहाँ पर थोड़ा बहुत डिफ्रेंशिएशन का कुछ फार्मूला आप लोग करा देते हैं और उसके बाद दो चार क्वेश्चंस कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पर डिफ्रेंशिएशन का कंसेप्ट आप लोग को क्लियर हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। अवकलन के सूत्र क्या पढ़ने वाले हैं बाबू? अवकलन के सूत्र, अवकलन, अवकलन के सूत्र वो भी आपको बताएंगे ट्रिक और टेक्निक के साथ। इसको एक बार देखिएगा तो आप लोग को याद हो जाएगा। <coughs> अब देखिए बाबू यहाँ पर पहला सूत्र क्या होता है, यहाँ पर d अब बाटे यहाँ पर डी एक्स, अगर मान लेते हैं यहाँ पर x power n रहे, अगर कोई भी पावर के रिस्पेक्ट में रहे तो हम लोग अवकलन यानी डिफ्रेंशिएट कैसे करते हैं। तो बाबू यहाँ पर इस बात को ध्यान देना है, यहाँ पर इसके मूड़ी पर यानी क्या है बाबू, n है, तो n को नीचे उतार दीजिए बाबू, n को नीचे उतार देंगे, लेकिन इसका कोफिशिएंट क्या है बाबू, x है, तो x से गुणा कर देंगे और यहाँ पर पावर क्या है बाबू, फिर पावर में से एक को घटा लेते हैं, तो यहाँ पर पावर n है तो n में से किसको घटा लेंगे बाबू, वन को घटा लेंगे। बताइए यहाँ तक कोई डाउट? यहाँ पर d बटा d x x power n के रिस्पेक्ट में रहेगा तो पावर को क्या करते हैं, नीचे उतारते हैं, कोफिशिएंट से गुणा करते हैं और पावर में से एक को घटा लिया जाता है। यानी पहला फार्मूला आप लोग को क्लियर हो गया होगा। अगर दूसरा फार्मूला की अगर हम बात करते हैं, अगर दूसरा फार्मूला की हम बात करते हैं तो यहाँ पर, यहाँ पर देखिए बाबू d बटा डी एक्स, अगर मान लेते हैं यहाँ पर साइन एक्स हो, यहाँ पर क्या हो बाबू, साइन एक्स हो, तो हम लोग कैसे निकालेंगे? तब बताइए बाबू यहाँ पर अपोजिट खाली आपको देखना है, क्योंकि ट्रिगो में आप लोग टेंथ में भी पढ़े होंगे और यहाँ पर इंटर में भी तो शायद आप लोग पढ़िए रहे होंगे, चाहे इंटर में यानी एलेवेंथ में भी पढ़ चुके होंगे। तो बताइए साइन का उल्टा क्या होता है बाबू, कॉस होता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बाबू, कॉस एक्स। अगर तीसरा का सूत्र की बात करते हैं यहाँ पर डी बटा डी एक्स और यहाँ पर कॉस के यहाँ पर क्या हो जाएगा बाबू, साइन के बाद क्या होता है, कॉस एक्स। और बताइए कॉस के उल्टा क्या होता है बाबू, कॉस के उल्टा होता है साइन एक्स। क्या होता है बाबू? Sine x. लेकिन जहां पर सी दिख जाए वहां पर माइनस का साइन लगाते हैं। तो यहाँ पर सी दिख रहा है तो यहाँ पर क्या किसका साइन लगा देंगे बाबू? माइनस का साइन लगा देंगे। बताइए यहाँ तक कोई डाउट? अगर यहाँ पर चौथा सूत्र की बात करते हैं तो यहाँ पर डी बटा डी एक्स, अब यहाँ पर साइन हो गया, कॉस हो गया, तो क्या बचा बाबू? टेन एक्स। और बताइए यहाँ पर टेन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है बाबू? सेक स्क्वायर एक्स होता है। क्या होता है बाबू? Sec square x, sec square x. अगर यहाँ पर पांचवा सूत्र की बात करते हैं तो डी बटा होता है बाबू डी एक्स, तो टेन के बाद क्या होता है बाबू? सेक, टेन के बाद क्या होता है बाबू? कॉट एक्स होता है। और कॉट के क्या होता है बाबू? Cosec square x, cosec square x. और लेकिन यहाँ पर सी है तो यहाँ पर क्या लगा देंगे बाबू? माइनस का साइन लगा देंगे। किसका साइन लगा देंगे बाबू? माइनस का साइन लगा देंगे। कोई डाउट? अगर यहाँ पर छठा सवाल की अगर यानी छठा सूत्र की अगर एक्चुअली में बात करते हैं तो यहाँ पर छठा सूत्र है कि अगर मान लेते हैं सेक एक्स रहे, यहाँ पर डी बटा डी एस और यहाँ पर सेक एक्स रहे तो सेक का क्या हो जाएगा बाबू? Sec x into tan x. कोई डाउट यहाँ तक? यहाँ तक तो आप लोग को सभी लोगों को समझ में आ गया। अगर यहाँ पर सातवां सूत्र की बात करते हैं, अगर डी बटा डी एक्स अगर रहे यहाँ पर कॉसेक एक्स, तो कॉसेक एक्स का क्या हो जाएगा बाबू? यहाँ पर cosec x into cot x. लेकिन यहाँ पर सी है तो यहाँ पर किसका साइन लगा देंगे बाबू? माइनस का साइन लगा देंगे। किसका साइन लगा देंगे? माइनस का। बताइए यहाँ तक कोई डाउट? यहाँ तक सभी लोग को समझ में आ गया। उसके बाद यहाँ पर क्या करते हैं, अगर यहाँ पर लॉग का डिफ्रेंसिएशन करना पड़े, जैसे यहाँ पर डी बटा डी एक्स और यहाँ पर लॉग एक्स रहे तो लॉग एक्स का क्या होता है बाबू? वन बटा एक्स होता है। जैसे यहाँ पर डी बटा डी एक्स, अगर यहाँ पर ई पावर एक्स रहे तो ई पावर एक्स का क्या होता है बाबू? एक्सपोनेंशियल कांस्टेंट होता है। तो यहाँ पर जिस जितना रहता है क्वांटिटी उतना इसको हम लोग लिख देते हैं। अगर मान लेते हैं इसको यहाँ पे अगर ऐसा रहे, यहाँ पर डी बटा डी एक्स और यहाँ पर ए पावर एक्स रहे तो यहाँ पर ए पावर एक्स लिख देंगे और यहाँ पर लॉग ई आई यहाँ पर ए पावर कितना लिख देंगे बाबू? एक्स। इतना लिख सकते हैं कि नहीं? ई पावर ए पावर यहाँ पर क्या हो जाएगा बाबू? ई हो जाएगा। रुक जाइए बाबू, यहाँ पे क्या हो गया है। अगर मान लेते हैं यहाँ पर डी बटा d x, x a power x रहे तो ए एक्स यहाँ पर लिखेंगे बाबू ए एक्स है तो ए एक्स, और उसके बाद लॉग ई आ पावर क्या मान लेंगे? ए।
यह आपका डिफ्रेंसिएशन होता है। बताइए यहाँ तक सभी लोग को सूत्र के यानी फार्मूला का एप्लीकेशन समझ में आ गया। पहला है बाबू पावर को नीचे उतारते हैं, कोफिशिएंट से गुणा करते हैं, पावर में से वन को घटा लेते हैं तो क्लियर, यानी पहला पॉइंट हो गया क्लियर। अगर दूसरा पॉइंट की बात करते हैं तो साइन का अपोजिट क्या होता है बाबू, कॉस, तो यहाँ पर कॉस हो जाएगा। अगर तीसरा पॉइंट की बात करते हैं तो यहाँ पर कॉस होता है, कॉस का अपोजिट क्या होता है, साइन। लेकिन जहाँ तक सी है तो सी पर जहाँ भी रहता है तो उसके रिस्पेक्ट में क्या लगा देते हैं बाबू, निगेटिव साइन लगा दिया जाता है। अगर मान लेते हैं यहाँ पर टेन एक्स रहता है बाबू, टेन के क्या होता है बाबू, सेक स्क्वायर एक्स। अगर कट रहता है तो माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, अगर सेक रहता है तो sec x into tan x, अगर कॉसेक्स रहेगा तो बाबू यहाँ पर minus cosec x into cot x. अगर मान लेते हैं लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन पूछ देता है, लॉग एक्स का क्या होता है बाबू, वन बटा एक्स। अगर यहाँ पर ई पावर एक्स का पूछ दे तो ई पावर एक्स होता है। अगर यहाँ पर ए पावर एक्स पूछ दे तो बाबू ए एक्स और लॉग ई पावर कितना, ए। क्लियर, यहाँ तक तो सभी लोग को समझ में आ गया। लेकिन अभी क्वेश्चंस इस पर करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे, उसके बाद इस पर क्लियर होगा। <coughs> अब बाबू यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पे अवकलन का जोड़ देख लेते हैं। अवकलन के जोड़, अवकलन के जोड़। आप लोग सिर्फ मेरे वीडियो को लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि यहाँ पर Mathematical Tools को बहुत आसानी पूर्वक से मैं पढ़ाता हूँ और आप लोग एनसीईआरटी का भी क्वेश्चंस, अधिकतर क्वेश्चंस को आप लोग सॉल्व कर सकते हैं मेरे Mathematical Tools पढ़ा देने के बाद। यानी कहने का सेंस यह है कि इस Mathematical Tools हम पढ़ा देते हैं और फिजिक्स के डिफ्रेंसिएशन, मैथ का डिफ्रेंसिएशन जाकर देखिएगा, उसमें से अधिकतर क्वेश्चंस का जवाब आप लोग देख सकते हैं। लेकिन बशर्ते मेरा कंसेप्ट यह क्लियर होगा तब, अगर क्लियर नहीं होगा तो नहीं दे सकते हैं। तो बाबू यहाँ पर पहला अवकलन का जोड़ सीखेंगे। जिस तरह हमें यहाँ पर नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी वन क्लासों में पढ़ा करते थे तो यहाँ पर जोड़ घटाव गुणा भाग ऐसे करके सीखा करते थे। लेकिन यहाँ पर जोड़ में भी कैसा जोड़, अवकलन का जोड़। कि कौन सा जोड़ बाबू, अवकलन का जोड़, जो कि कभी यहाँ पर नाइन टेंथ और यहाँ पर नाइन टेंथ में नहीं देखे होंगे, यह मिलता है तो एलेवेंथ और ट्वेल्थ में मिलता है। और यह जोड़ काफ़ी आसान होता है बाबू, आप लोग सिंपल तरीके से कर सकते हैं, लेकिन बशर्ते फार्मूला की जानकारी होना अनिवार्य होता है। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर अगर मान लेते हैं वहाँ पर y बराबर u plus we के रिस्पेक्ट में हो, यहाँ पर जोड़ हो u plus we के रिस्पेक्ट में हो, तो हम कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर निकालेंगे बाबू डी वाई बटा यहाँ पर डी एक्स निकाल देंगे, और यहाँ पर मान लेंगे एक्स, डी वाई बटा डी एक्स। तो देखिए बाबू यहाँ पर पहला यू को डिफ्रेंशिएट करेंगे, डी यू बटा कितना, डी एक्स। उसके बाद यहाँ पर प्लस का साइन है तो प्लस का साइन देंगे। उसके बाद यहाँ पर डी वी बटा कितना बाबू, डी एक्स। कोई डाउट यहाँ तक? यहाँ तक तो आप लोग सभी लोग को समझ में आ गया। एक्स को हटा दीजिए, क्या दिक्कत है।
यहाँ तक तो सभी लोग को समझ में आ गया। अगर y के रिस्पेक्ट में यानी अवकलन का जोड़ कोई भी क्वांटिटी के रिस्पेक्ट में दिया है तो निकाल सकते हैं कि नहीं, बहुत आसानी पूर्वक से निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर इस पर दो क्वेश्चंस कर लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। एग्जाम्पल फर्स्ट, जैसे यहाँ पर y बराबर दे दिया रहा है एक्स क्यू और प्लस यहाँ पर फाइव एक्स स्क्वायर और प्लस यहाँ पर सिक्स दिया रहे, तो यहाँ पर कहेगा इसका डिफ्रेंशिएट कीजिए, तो कैसे निकालिएगा? तो सबसे पहले यहाँ पर निकालेंगे बाबू डी वाई बटा डी एक्स। तो देखिए बाबू यहाँ पर डी और वाई के वैल्यू कितना है बाबू एक्स क्यू और प्लस यहाँ पर क्या है बाबू फाइव एक्स स्क्वायर और प्लस क्या है सिक्स और बाटा में क्या है बाबू डी एक्स। कोई डाउट यहाँ तक? यहाँ तक तो आप लोग सीख गए। उसके बाद यहाँ पर इसको अलग अलग पार्ट बाय डिफ्रेंशिएट करते हैं बाबू। तो देखिए यहाँ पर डी, यहाँ पर एक्स क्यू है तो यहाँ पर एक्स क्यू और बाटा यहाँ पर डी एक्स है तो बाबू क्या डी एक्स, फिर प्लस का साइन है तो यहाँ पर प्लस का साइन डी और यहाँ पर फाइव एक्स स्क्वायर अब बाटा कितना बाबू डी एक्स और यहाँ पर सिक्स क्या है बाबू कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का यहाँ पर डिफ्रेंसिएशन क्या होता है बाबू जीरो होता है, यानी एक लड्डू के बराबर होता है। लड्डू का मतलब क्या होता है बाबू जीरो। अब देखिए यहाँ पर ये पावर के रिस्पेक्ट में है, तो पावर के रिस्पेक्ट में है तो क्या करते हैं, यानी पावर को नीचे उतारते हैं, तब थ्री को नीचे उतारेंगे और कोफिशिएंट क्या है बाबू एक्स से गुणा करेंगे और पावर में से एक को घटा देंगे और फिर प्लस का साइन डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर पावर टू है तो पावर को नीचे उतारेंगे और कोफिशिएंट से गुणा करेंगे और पावर में से एक को घटा देंगे। अब जरा यहाँ पर ध्यान देंगे, यहाँ पर थ्री एक्स स्क्वायर और प्लस यहाँ पर कितना पाँच दूना दस एक्स और पावर कितना वन। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं बाबू थ्री एक्स स्क्वायर और प्लस कितना दस एक्स। अब देखिए आप बाबू यहाँ पर इतना इसका डिफ्रेंसिएशन होगा। बताइए कितने लोगों को समझ में आ गया? तो समझ में आ गया तो कमेंट सेक्शन में एक बार जवाब जरूर दीजिएगा कि सर मैं डिफ्रेंसिएशन सीख गया हूँ। यानी पहला क्लियर हो गया। अगर दूसरा क्वेश्चन यानी दूसरा एग्जाम्पल की अगर एक्चुअली में बात करते हैं, यानी दूसरा एग्जाम्पल की अगर एक्चुअली में बात किया जाए तो दूसरा एग्जाम्पल क्या क्या हो सकता है। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे, मान लेते हैं यहाँ पर अगर दे दिया रहा है यहाँ पे एक्स स्क्वायर आ प्लस यहाँ पर रूट एक्स दिया रहे, रुक जाइए बाबू यहाँ पे, अगर मान लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पर y बराबर दे दिया रहे, यहाँ पर एक्स क्यू आ प्लस यहाँ पर रूट एक्स दे दिया रहे और पूछेगा कि इसका डिफ्रेंशिएट कीजिए तो कैसे कीजिएगा। अब बाबू यहाँ पर y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है तो डी वाई बटा क्या लिखेंगे बाबू डी एक्स, और डी वाई के वैल्यू कितना है बाबू एक्स क्यू आ प्लस यहाँ पर क्या है बाबू रूट एक्स आ बटा में क्या है बाबू डी एक्स।
बताइए यहाँ तक कोई डाउट? सभी लोग यानी y के स्थान पर यहाँ पर y के वैल्यू डाल देना है और यहाँ पर x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देना है। इसमें कुछ करना नहीं बाबू, इसको अलग अलग पार्ट बाई तोड़ लेंगे तो d और x Q अब बाटे यहाँ पर dx आ प्लस यहाँ पर d और यहाँ पर रूट अंडर x आ बाटा क्या हो जाएगा बाबू dx। यहाँ तक कोई डाउट? ये भी तो सीख गए कि अलग अलग पार्ट बाई डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर पावर थ्री है तो पावर को नीचे उतार दीजिए थ्री, कोफिशिएंट एक्स है तो एक्स से गुणा कर दीजिए और पावर में से एक को घटा लीजिए, फिर प्लस का साइन डाल दीजिए। और यहाँ पर कोई भी रूट होता है, अगर रूट को हटाते हैं तो यहाँ पर डी बटा डी एक्स, और यहाँ पर रूट को हटाते हैं तो बाबू यहाँ पर इसके ऊपर क्या चढ़ता है बाबू, एक बटा टू चलता है। अब यहाँ पर देखिए बाबू, यहाँ पर थ्री एक्स स्क्वायर अब प्लस यहाँ पर, अब इसको डिफ्रेंशिएट कीजिएगा तो क्या होगा, रूट को हटाते हैं तो बाबू पावर में वन बटा टू इसके ऊपरी सतह पर चढ़ जाता है। तो देखिए बाबू यहाँ पर पावर को नीचे उतारते हैं, कोफिशिएंट से गुणा करेंगे और पावर में से एक को घटा लेते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बाबू, थ्री एक्स स्क्वायर और प्लस यहाँ पर वन बटा टू एक्स और यहाँ पर क्या हो जाएगा टू और यहाँ पर माइनस वन बटा टू, इतना हो जाएगा बाबू। बताइए यहाँ तक कोई डाउट? यहाँ तक सभी लोग सीख चुके हैं कि नहीं? और इसको नोट नहीं किए हैं तो सबसे पहले इसको नोट डाउन कीजिए। यानी तीन देख लिए एग्जाम्पल। <coughs> अगर चौथा एग्जाम्पल की बात करते हैं, यानी दूसरा एग्जाम्पल देखें ना बाबू, अगर यहाँ पर तीसरा एग्जाम्पल की अगर एक्चुअली में बात करते हैं, अगर मान लेते हैं यहाँ पर y बराबर यहाँ पर दिया रहा है एक्स क्यू और प्लस यहाँ पर फाइव एक्स दिया रहा है, इतना दिया रहा है तो क्या निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले यहाँ पर dy बटा कितना dx। अब देखिए बाबू यहाँ पर dy के वैल्यू कितना है बाबू, एक्स क्यू और प्लस क्या है फाइव एक्स, अब बाटा में क्या है बाबू dx। अब देखिए यहाँ पर d, अब यहाँ पर एक्स क्यू अब बाटा कितना बाबू dx अब प्लस यहाँ पर d five x अब बाटा कितना dx। कोई डाउट यहाँ तक? अब एक काम करेंगे बाबू, यहाँ पे पावर को नीचे उतारेंगे, कोफिशिएंट एक से गुणा करेंगे और पावर में से एक को घटा लेंगे, उसके बाद प्लस का साइन डालेंगे और इसके ऊपरी सतह पर कुछ नहीं तो क्या मानते हैं बाबू, एक मानते हैं, और पावर को नीचे उतारते हैं, वो कोफिशिएंट क्या है बाबू एक्स है, तो फाइव एक्स से गुणा करेंगे और पावर में से एक को घटा लेंगे। तो देखिए बाबू यहाँ पर थ्री एक्स स्क्वायर और प्लस यहाँ पर कितना आएगा फाइव एक्स और पावर कितना जीरो, और दुनिया में किसी भी क्वांटिटी के ऊपर जीरो होता है उसका वैल्यू क्या होता है बाबू, एक होता है। तो यहाँ पर थ्री एक्स स्क्वायर और प्लस क्या हो जाएगा बाबू फाइव, यह डिफ्रेंसिएशन हो गया। बताइए तो कोई इससे ज़्यादा कोई आसान हो सकता है क्या? इससे ज़्यादा बाबू कोई भी आसान नहीं हो सकता है, डिफ्रेंसिएशन बहुत आसान होता है अगर Mathematical Tools के हिसाब से देखा जाए तो। बताइए यहाँ तक कोई डाउट? यहाँ तक तो सभी लोगों को समझ में आ गया होगा।
सभी लोगों को समझ में आ गया होगा, लेकिन दो चार क्वेश्चंस एक और कर लेते हैं बाबू। जोड़ तो सीख लिए बाबू, और जिस तरह जोड़ है उसी तरह घटाव भी होगा, इसमें कोई प्रकार का अंतर नहीं पाया जाता। अगर यहाँ पर प्लस का साइन देते थे तो घटाव रहेगा, तो वहां पर सिर्फ माइनस का साइन देंगे, कोई प्रकार का अंतर नहीं रहेगा। जब अंतर नहीं रहेगा, लेकिन अगर गुणा के रिस्पेक्ट में रहेगा तो जैसे यहाँ पर अगर गुणा के अवकलन के गुणा, अवकलन के गुणा यानी अवकलन के गुणा, अगर गुणा के रिस्पेक्ट में रहेगा तो हम लोग कैसे करेंगे। जैसे यहाँ पर y बराबर मान लेते हैं, यहाँ पर u into we के रिस्पेक्ट में रहे, तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर dy बटा क्या निकालेंगे बाबू, dx। अब d और y के वैल्यू क्या है बाबू, u into we अब बटा कितना, dx। अब यहाँ पर एक काम करते हैं, अवकलन अगर मल्टीप्लिकेशंस के फॉर्म में करना होता है तो सबसे पहले यहाँ पर एक वर्क करते हैं, u है यहाँ पर, यहाँ पर u है, u को गुणा करेंगे और v को डिफ्रेंशिएट करेंगे, अब बाटा यहाँ पर dx, फिर यहाँ पर प्लस का साइन देंगे, उसके बाद फिर अपोजिट करेंगे। पहले यहाँ पर u को गुणा करते थे और v को डिफ्रेंशिएट करते थे, लेकिन अब क्या करेंगे, v को गुणा करेंगे, यहाँ पर v को गुणा करेंगे और u को डिफ्रेंशिएट करेंगे और बाटा क्या, dx। यही आपका फॉर्मूला होता है अगर मल्टीप्लिकेशंस के रिस्पेक्ट में रहे तो। निकाल सकते हैं कि नहीं। अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, बहुत खूबसूरत था, यानी बहुत खूबसूरत सा एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। उसके बाद आप लोग को अभी क्लियर हो जाएगा कि मल्टीप्लिकेशंस पर बेस्ड अगर कोई भी डिफरेंशिएशन रहेगा तो बहुत आसानी पूर्वक से आप लोग कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर y बराबर अगर रहे x power five into sine x, ऐसे रहे तो हम लोग कैसे निकालेंगे। <coughs> ध्यान दीजिएगा बाबू, यहाँ पर डी वाई बटा क्या निकालेंगे बाबू, डी एक्स। अब देखिए यहाँ पर डी और वाई के वैल्यू यहाँ पर कितना आया हुआ है, एक्स पावर फाइव इंटू यहाँ पर क्या है बाबू, साइन एक्स, अब बाटा में क्या बाबू, डी एक्स। यहाँ तक क्लियर। अब इसको हम मानेंगे बाबू यू, तो इसको मानना पड़ेगा क्या, भी। बताइए तो यहाँ तक कोई डाउट। अब यहाँ पर यू और भी मान लिए हैं तो यू भी वाला तो आपके सामने फॉर्मूला तो दिखिए रहा है, तो इस पर बैठा देंगे, कुछ करना नहीं है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, यू को क्या करते हैं बाबू, गुणा करते हैं, यानी एक्स पावर फाइव को गुणा करेंगे और v को डिफ्रेंशिएट करेंगे। अब v क्या है बाबू, साइन एक्स, अब बाटा यहाँ पर क्या, डी एक्स, उसके बाद प्लस का साइन देंगे। अब क्या करेंगे, अब अपोजिट वर्क करेंगे। पहले यहाँ पर u को गुणा करते थे, v को डिफ्रेंशिएट करते थे, लेकिन अब यहाँ पर उल्टा करेंगे, यानी v को डिफ्रेंशिएट करेंगे और v, v को गुणा करेंगे और यहाँ पर u को डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो यहाँ पर sine x into d यहाँ पर x power five अब बाटा कितना? डी एक्स। अब यहाँ पर एक काम करेंगे बाबू, एक्स पावर फाइव और साइन का क्या होता है बाबू? कॉस एक्स, अभी तो बताए हैं बाबू कॉस एक्स, और यहाँ पर साइन एक्स है तो यहाँ पर साइन एक्स, और यहाँ पर फाइव, यहाँ पर एक्स पावर फाइव है यानी पावर के रिस्पेक्ट में है, तो पावर के रिस्पेक्ट में रहता है तो क्या करते हैं, यानी पावर को नीचे उतारते हैं, कोफिशिएंट एक्स से गुणा करते हैं, पावर में से एक को घटा लेते हैं। कोई डाउट? अब देखिए इसको ऐसे लिख सकते हैं x power five into cos x plus यहाँ पर फाइव एक्स इंटू यहाँ पर five five x into sine five x power four into sine x, ऐसे भी लिख सकते हैं। बताइए यहाँ तक कोई डाउट? सभी लोग को समझ में आ गया? अब यहाँ पर तो मल्टीप्लिकेशन के रूप में रहेगा तो कर सकते हैं कि नहीं? बहुत आसानी पूर्वक से आप लोग कर सकते हैं। अगर कोई भी डाटा मल्टीप्लिकेशन के रूप में रहेगा तो डिफरेंशिएशन आप लोग बहुत आसानी पूर्वक कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगर देखते हैं कि अगर डिवीजन के रूप में रहे, एक क्वेश्चन तक कर लिए, अगर डिवीजन के रूप में रहे, जैसे यहाँ पर अवकलन के भाग देख लेते हैं थोड़ा, अवकलन, अवकलन के भाग, अब क्या देख लेते हैं बाबू, भाग, यानी यहाँ पर y बराबर अगर मान लेते हैं यहाँ पर u बटा v के रिस्पेक्ट में रहे, तो यहाँ पर अवकलन के भाग देखते हैं, अगर y बराबर u बटा v के रिस्पेक्ट में रहे तो सबसे पहले यहाँ पर dy बटा क्या निकालते हैं बाबू, dx। अब d और y के वैल्यू कितना है, u बटा v, अब बटा यहाँ पर क्या, dx। अब यहाँ पर एक काम करेंगे बाबू, अभी फार्मूला हम बताए हैं, यहाँ पर u को गुणा करते हैं, अब v को डिफ्रेंशिएट करते हैं, अब बाटा dx। लेकिन मल्टीप्लिकेशन में हम लोग क्या देते थे, प्लस का साइन, तो यहाँ पर डिवीजन में माइनस का साइन दे देंगे, और यहाँ पर v को अब गुणा करेंगे और u को डिफ्रेंशिएट करेंगे, अब बाटा dx, और सभी के बाटा के क्या करते हैं बाबू, होल स्क्वायर, यानी v के होल स्क्वायर। यही आपका डिविजन्स का फॉर्मूला होता है। यह क्लियर, क्लियर हो गया तो इस फॉर्मूला को आप लोग नोट डाउन बना लीजिए। अब इस पर एक क्वेश्चन कर लेते हैं। अगर मान लेते हैं यहाँ पर x power five और यहाँ पर साइन एक्स रहे, ऐसे सवाल रहे तो यहाँ पर कैसे हम लोग करते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर निकालेंगे बाबू डी वाई बटा डी एक्स। तो देखिए बाबू यहाँ पर डी वाई के वैल्यू यहाँ पर कितना है बाबू, एक्स पावर फाइव, अब बाटा यहाँ पर साइन एक्स, अब बाटा यहाँ पर क्या है बाबू, डी एक्स, इतना लिख देंगे। अब यहाँ पर एक फार्मूला तो जनबे करते हैं बाबू, यू को क्या करते हैं, गुणा करते हैं। तो लीजिए यहाँ पर इसको यू मान लीजिए, इसको क्या, v, तो यू को गुणा कर दीजिए एक्स पावर फाइव और v को डिफ्रेंशिएट कर दीजिए यानी d, और यहाँ पर साइन एक्स आ बाटा यहाँ पर क्या, डी एक्स, उसके बाद माइनस का साइन लगा दीजिए। उसके बाद यहाँ पर क्या कीजिए, उसके बाद यहाँ पर v को गुणा कीजिए, यानी साइन एक्स को गुणा कीजिए और यहाँ पर u को डिफ्रेंशिएट कीजिए। तो u का वैल्यू कितना है बाबू, एक्स पावर फाइव अब बाटा कितना डी एक्स। और सभी के बाटा में भी स्क्वायर होता है, तो v के स्क्वायर होता है तो यहाँ पर साइन है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बाबू, साइन एक्स के होल स्क्वायर। कोई डाउट? अब देखिए बाबू यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर x power five है तो यहाँ पर x power five दे देंगे और साइन का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है आप लोग बताइए जल्दी। साइन का ऑपोजिट क्या होता है बाबू, कॉस एक्स माइनस, फिर यहाँ पर साइन एक्स लिखेंगे, फिर वहाँ पर डाटा आपका पावर के रिस्पेक्ट में आ गया है, तो पावर के रिस्पेक्ट में आता है तो यहाँ पर क्या करते हैं, पावर वाला फॉर्मूला बताए थे कि नहीं, पावर को नीचे उतारते हैं, कोफिशिएंट से गुणा करते हैं, पावर में से एक को घटा लेते हैं। ये मजे मजे के साथ आप लोग सीख रहे हैं कि नहीं Mathematical Tools. अब देखिए यहाँ पर x power five into cos x minus यहाँ पर साइन एक्स इंटू यहाँ पर फाइव एक्स पावर कितना बाबू, फोर, इतना आपका हो जाएगा डिफ्रेंसिएशन। और यहाँ पर सभी के बाटा में यहाँ पर क्या हो जाएगा बाबू, साइन एक्स स्क्वायर, यहाँ पर भी क्या हो जाएगा बाबू, साइन एक्स स्क्वायर। क्लियर, इतना आपका आंसर करेक्ट होगा। इस तरह करके हम लोग अवकलन के भाग यानी डिवीजन ऑफ अवकलन को हम लोग निकालते हैं। बताइए यहाँ तक कोई डाउट, ये सभी लोग को समझ में आ गया कि नहीं? क्योंकि बाबू यहाँ पर कोई भी डिफ्रेंसिएशन यानी फिजिक्स को समझने और सीखने के लिए सबसे पहले Mathematical Tools के जानकारी होना बहुत आवश्यक होता है। चलिए आज इतना ही रहने देते हैं, अगले लेक्चर्स में हम लोग यहाँ पर अवकलन देखें, लेकिन अगले लेक्चर्स में हम लोग समाकलन देखेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ के भौतिकी का पहला chapter electric charge and electric field को हम स्टार्ट करेंगे। चलिए दोस्तों, thank you so much.